पर्थ तो जीत लिया, अब बारी Adelaide की है। टीम इंडिया इसकी तैयारी में जुट गई है और उसकी तैयारियों का पहला इम्तिहान कैनबेरा में होगा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी में शनिवार 30 नवंबर से दो दिनों का practice match शुरू होगा, जिसमें टीम इंडिया का सामना प्राइम मिनिस्टर इलेवन से है। ये एक डे नाइट practice match है, क्योंकि 6 दिसंबर से Adelaide में डे नाइट मैच ही खेला जाएगा। हालांकि इस टेस्ट मैच का जो पहला दिन है वो बारिश के चलते पहले ही धुल चुका है। वैसे तो इस मैच में टीम इंडिया की तैयारियों का जायजा लिया जाएगा, लेकिन नजर उस खिलाड़ी पर भी रहेगी जिसने पहले मैच में ही डेब्यू किया था। ये खिलाड़ी हैं हर्षित राणा, जिन्होंने पर्थ में प्रभावित किया था, लेकिन दूसरे टेस्ट मैच में उनको बाहर बैठना भी पड़ सकता है। युवा तेज गेंदबाज हर्षित राणा ने पर्थ टेस्ट से अपने इंटरनेशनल करियर का आगाज किया था। पर्थ की तेज और उछाल लेती पिच पर उनको खिलाने का जो फैसला था वो सही भी था। वो ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के लिए थोड़ी परेशानी तो जरूर साबित हुए थे। उन्होंने पहली पारी में ट्रेविस हेड का बेहद अहम विकेट लेकर टीम इंडिया को एक बड़ी राहत दिलाई थी और ऑस्ट्रेलिया को सिर्फ 104 रनों पर रोकने में भी उनका एक बड़ा रोल रहा था। हर्षित ने 3 विकेट लिए थे। हालांकि दूसरी पारी में वो बेअसर नजर आए थे जब पिच बल्लेबाजी के लिए थोड़ी सी अच्छी होने लगी थी, तो उनमें थोड़ी सी अनुभव की कमी साफ नजर आई। अब ऐसे में उत्सुकता इस बात की बनी हुई है कि क्या उन्हें Adelaide Test में खिलाया जाएगा। कैनबेरा में होने जा रहे practice match में इसके संकेत मिल सकते हैं कि टीम इंडिया क्या सोचती है। अगर डे नाइट मैच में इस्तेमाल होने वाली गुलाबी गेंद और Adelaide की पिच के ऐतिहासिक बर्ताव की हर्षित के बॉलिंग स्टाइल से तुलना करें तो ये मेल खाती हुई नहीं दिखती। हर्षित मुख्य रूप से शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंदबाजी या शॉर्ट पिच गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं और इसी से वो बल्लेबाजों को परेशान भी करते हैं। पर्थ टेस्ट में उनका यही रोल था। Adelaide में लेकिन इसकी जरूरत कम पड़ेगी। असल में गुलाबी गेंद आमतौर पर लाल गेंद से ज्यादा स्विंग और सीम होती है। खासतौर पर शाम के वक्त इस गेंद की हरकत ज्यादा देखने को मिलती है। ऐसे में हर टीम के तेज गेंदबाज मुख्य रूप से यही कोशिश करते हैं कि गेंद को थोड़ा आगे पिच किया जाए ताकि स्विंग या सीम से बल्लेबाज को छकाया जा सके। जाहिर तौर पर जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज इसकी काबिलियत रखते हैं। अब अगर टीम इंडिया Adelaide में 3 प्रमुख तेज गेंदबाजों के साथ उतरने का रन बनाती है तो इस भूमिका में आकाशदीप को इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी गेंदबाजी की स्टाइल यही है और गुलाबी गेंद उन्हें ज्यादा रास भी आ सकती है। ऐसे में यह संभव है कि सिर्फ एक टेस्ट मैच के बाद ही फिलहाल हर्षित राणा को बाहर बैठना पड़ सकता है।